दोस्तों, अगर आपने Bhartiya State Bank में नया नया अकाउंट ओपन किया है और आपको नया नया debit card मिला है और उस debit card को आप activate करने के बाद पहली बार किसी भी ऑनलाइन साइट पर शॉपिंग के लिए जाते हैं तो वहां पर आप शॉपिंग नहीं कर पाइएगा, क्योंकि मान लीजिए कि आपका पुराना ही अकाउंट है और उस पर नया debit card आपको इशू हुआ है, पुराना debit card एक्सपायर हो गया और नया बैंक ने भेजा है, तो उस कार्ड को सबसे पहले activate करना होता है और उसके बाद आपको उसका पिन जनरेट करना होता है। लेकिन activate और पिन जनरेट करने से ही काम नहीं होता है, इससे आप सिर्फ किसी भी ATM में जाकर पैसे निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी भी शॉपिंग साइट पर ऑनलाइन शॉपिंग करना चाहते हैं उस debit card के जरिए, तो आप नहीं कर पाएंगे। आपको कुछ इस तरीके की एरर आएगी जो कि आपके स्क्रीन पर देखने को मिल रही है। यहाँ पर लिखा गया है कि your debit card ending with two nine three one is not active for domestic e com transactions, मतलब कि ये e com transactions के लिए एक्टिव नहीं है। तो अब आपको e com transaction enable करना होगा इस debit card पर, तभी आप जो है ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं अमेजन, फ्लिपकार्ट जैसे किसी भी E-Commerce साइट पे। तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरीके से हम अपने debit card को ई कॉम के लिए इनेबल करते हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मोबाइल एप्लीकेशन जो कि योनो एसबीआई है उसको डाउनलोड करके रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो फिर आप लॉगिन करेंगे, और अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा है और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जानना है तो हमने चैनल पर वीडियो दे दिए हैं, उसको देखेंगे तो आप योनो एसबीआई में रजिस्ट्रेशन करना भी सीख जाएंगे। तो योनो एसबीआई मोबाइल एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके रजिस्ट्रेशन करिए। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप जो है उसमें लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए बस आपको अपना एम पिन दर्ज करना होता है। तो चलिए हम यहाँ पर YONO SBI mobile application open करते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो होम स्क्रीन पर हमें एम पिन दर्ज करने को बोला जाएगा, थोड़ा सा डिले हो रहा है और यहाँ पर चलिए अपना एम पिन दर्ज कर देते हैं। तो यहाँ पर हम एम पिन दर्ज करेंगे और जैसे ही हमने यहाँ पर एम पिन दर्ज किया, सक्सेसफुली हम हो चुके हैं login YONO SBI mobile application में, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर आपको कार्ड्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोग कार्ड्स देख सकते हो, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद माई डेबिट कार्ड्स यहाँ पर क्लिक करना है। माई debit card पर क्लिक करने के बाद आपके अकाउंट से जितने भी debit card लिंक होंगे वो आपके सामने होंगे। तो जिस भी debit card को आप लोग जो है ई कॉम के लिए एक्टिव करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर माई डेबिट कार्ड्स पर हम क्लिक कर देते हैं। माई डेबिट कार्ड्स पर यहाँ पर हमने क्लिक किया और यहाँ पर देख सकते हो हमारे अकाउंट से एक ही debit card लिंक है वो कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हमें मिल रहे हैं। यहाँ से हम लोग अपने कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं, लिमिट यहाँ से सेट कर सकते हैं, ATM पिन यहाँ से जनरेट कर सकते हैं और कार्ड को यहाँ से activate किया जा सकता है। तो हमें मैनेज यूजेस एंड लिमिट्स पर क्लिक करना होगा, क्योंकि यहाँ से हम ई कॉम के लिए इनेबल करेंगे अपने कार्ड को। तो चलिए यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। तो मैनेज यूजेस एंड लिमिट्स पे हमने क्लिक किया है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शंस हमारे सामने आ चुके हैं।
तो यहाँ पर सबसे ऊपर में जो है आप डोमेस्टिक यूजेस देख सकते हो, यहाँ पर इनेबल है, मतलब कि हम घरेलू लेन देन कर सकते हैं इस कार्ड से। अगर आप विदेशों में विदेशी वेबसाइट पर शॉपिंग करना चाहते हैं इस कार्ड की मदद से तो यहाँ से इसको इनेबल करेंगे। ATM ट्रांजैक्शंस पहले से ही ऑन है, पीओएस मर्चेंट ट्रांजैक्शंस ऑन है, लेकिन E-Commerce transactions जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो ये ऑन नहीं है, तो हमें इसको ऑन करना होगा। आप कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन अगर इनेबल करना चाहते हो अपने कार्ड में तो आप यहाँ से ही कर सकते हो। तो हमें किसी भी शॉपिंग साइट पे अगर ट्रांजैक्शन करना है, शॉपिंग करना है अमेजन फ्लिपकार्ट जैसे वेबसाइट पे, तो हमें ई कॉम ट्रांजैक्शन ऑन करना होगा। तो यहाँ पर ई कॉम ट्रांजैक्शंस पर हम लोग क्लिक करेंगे और उसको ऑन करने के बाद नीचे में जो है सेव चेंजेस आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। तो सेव चेंजेस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर जो कि बैंक में रजिस्टर है उस पर एक ओटीपी जाएगी। उस ओटीपी को दर्ज करके आप लोग सबमिट करेंगे और फिर जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका जो लिमिट है वो मैनेज हो जाएगा और सेट हो जाएगा। और इसके साथ ही आप जो है किसी भी ऑनलाइन साइट पर अब इस कार्ड के जरिए ट्रांजैक्शंस कर सकते हो। तो इस तरीके से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में हम लोग ई कॉम ट्रांजैक्शन नए debit card पर इनेबल करते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड कोई भी सवाल या फिर कोई भी वीडियो अगर आपको चाहिए तो वो चैनल पर पड़ी है, आप लोग जाकर देख सकते हो। और अगर वो डाउट क्लियर ना हो तो आप कमेंट कर सकते हो। रिलेटेड वीडियो आपको चैनल पर बहुत जल्द ही मिल जाएंगे। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.